आप सभी श्रोतागणों को मेरा नमस्कार। श्री शक्तये नमः। नवरात्रि के तीसरे दिन माँ चंद्रघंटा की पूजा की जाती है। हिंदू पौराणिक कथाओं का कहना है कि जब भगवान शिव माँ पार्वती से शादी करने के लिए राजा हिमवान के महल में पहुँचे तो उनकी माँ मैना देवी उनके अपरंपरागत अवतार को देखकर बेहोश हो गई। भगवान शिव के गले में एक सांप था, उनके बाल खुले हुए थे और उनकी बारात में भूत और ऋषि शामिल थे। तब देवी पार्वती ने माँ चंद्रघंटा का रूप धारण किया और भगवान शिव से प्रार्थना की, जो तब एक आकर्षक राजकुमार के रूप में प्रकट हुए। बाद में दोनों ने शादी कर ली। जब महागौरी ने अपने माथे पर आधा चंद्र धारण करना शुरू किया तो उन्हें देवी चंद्रघंटा के नाम से जाना जाने लगा। वह बहादुरी का प्रतिनिधित्व करने वाले एक बाघ की सवारी करती हैं। उनके दस हाथ हैं और उनके माथे पर अर्ध गोलाकार चंद्रमा है। जबकि देवी चंद्रघंटा अपने बाएं हाथ में त्रिशूल, गदा, तलवार और कमंडल रखती हैं, उनका पांचवा हाथ वरद मुद्रा में है। उनके दाहिने हाथ में कमल का फूल, तीर, धनुष और जपमाला है। उनका पांचवा हाथ अभय में है। मुद्रा इस रूप में माँ चंद्रघंटा अपने सभी हथियारों के साथ युद्ध के लिए तैयार हैं। हालांकि देवी को राक्षसों और शत्रुओं के प्रति क्रूर माना जाता है, लेकिन वह अपने भक्तों के प्रति अत्यंत दयालु हैं। ऐसा माना जाता है कि उनके माथे पर चंद्रमा की घंटी की आवाज़ उनके भक्तों से सभी आत्माओं को दूर कर देती हैं। किंवदंतियों के अनुसार राक्षसों के साथ उनकी लड़ाई के दौरान उनकी घंटी द्वारा उत्पन्न ध्वनि ने हजारों दुष्ट राक्षसों को मृत्यु के देवता के निवास में भेज दिया। माँ चंद्रघंटा अपने भक्तों के शत्रुओं का नाश करने के लिए जानी जाती हैं। इसके अलावा उनका आशीर्वाद उनके भक्तों के जीवन से सभी पापों, कष्टों और नकारात्मक सोच को समाप्त कर सकता है। देवी को शुक्र ग्रह पर शासन करने के लिए भी जाना जाता है और सभी के जीवन में सद्भाव रखने में मदद करती है। धन्यवाद।